शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें जी अम्मी हाँ हो गए हम हॉस्पिटल से डिस्चारज अब यहाँ से निकल कर थाने जाएंगे फिर घर आएंगे अम्मी हमें पहले थानी जाना होगा एक तो वैसी क्वारंटीन होने की वज़े से हमने इतने दिनों से ड्यूटी मिस कर दी सब लोग वहाँ पर अकेला सारा काम समाल और अब तो जानती हैं कि हमारे लिए दिंदगी में दो ही चीज़े माइने रखती हैं एक हमारा काम और हम द्यान रखिए खुदा हाफिज रादे जा रहे हैं जा रहे हैं फाइनली बिल्कुल अच्छे से ठीक और स्वस्थ हो कर ड्यूटी जॉइन करने घबराओ मत हम तुम्हें बिल्कुल नहीं भूलेंगे पिछले कुछ दिनों में तुम्हें नहीं बहुत मदद की हमारा ख ड्यूटी है हमारी नहीं लेकिन ऐसे माहौल में इतनी शिदद से और महनत से काम करने वाली लोग बहुत कम मिलते हैं उसके लिए थैंक यू यह क्या मैंड़ी यह नहीं चीए हम हम अपनी खुशी से दे रहे हैं यह हमारा तरीका है शुक्रिया दा करने का प्लीज मना मत कर ले लो एक मिह एक मिड़को रुको तुमने इतनी हमारी मदद की तुम्हार Farm साथ एक सेलुई तो वनती है अब अखिर नहींगी काप और का मुश लोग है नहीं तुमने हमारी बहुत मदद की है हम यह फोटो सोषिल मीडिया पर पोस्ट करेंगे ताकि पूरी दुनिया को कि ऐसे माहौल में भी कुछ लोग हैं जो अपना काम इतनी इमानदारी और शिद्दत से कर रहे हैं हम इन फैक्ट हम हॉस्पिटल मैनेजमेंट से तुम्हारे बारे में बात करेंगे तुम्हें बोनस मिलना चाहिए रहे हम नहीं मैनम जी अम्मिफरे पेस कोई भरन कंया हमें मुझे कोई भर Southwest नहीं ही मैं चलता हूं रुको रुको रुको। अच्छ अच्छ सेल्फी ना सही एक औरममulatoro ले लेते हम तुम्हें याद रखना चाहते हैा हम तुम्हें तुम्ह inomानमजी नहीं मैनम जी कोई फोटोबोट नहीं, हम चलते हैं ना, बहुत देरो हुए है, गया है डोक्टर सबाग अभी भी भी आते होंगे, मैडम जी, आपने बहुत हाची हाची है, आपने खार रखेगा राधे, कोई प्रोब्लम है, तुम किसी तकलीफ में हूँ, हमे बताव, हम तुम्हारी मदद, हमे आपके कोई मदद नीची मैडम, आप फिर पप्रा सोशल दिसंसर, हाँ, सॉरी, हम थोड़े, गुर्मनिंग, डॉक्तर, वेरी गुद मानिंग, तुम कॉन हो, क्या बात कर रह आप अपने ही हॉस्पिटल के स्टाफ को नहीं पहचानते, मैं अपने हॉस्पिटल के स्टाफ में सभी को पस्नल ही जानता हूँ, उनमें ये नहीं है, इनको मैं जानता नहीं हूँ, और ये इधर वाट बॉई की यूनिफॉर्म में क्या गर रहे है, क्या बात कर रहे हैं यह इतने दिनों से हमारी देखभाल कर रहा है, इसने हमें खुद बताया कि यहां का वाट बॉइ है और इसका नाम है राधी जूट बोला है यादमी, आज से पले मैंने इसकी शक्लत अग नहीं देखे थी, मैं सेक्यूरिटी को बलाता हूँ सेक्यूरिटी ज Ari क्रशन, क्लिवब थी के स---- काभा कैती ओ, एलावा झरुछ बज रहा हे इसका। सर्विसिंग ने करवाया हो इसका। क्ष़ब इं काभा कैती यह, हाँ' डे ज़िए-ब और तुम बैठो हम तक का मारते गाड़ी कुसका बस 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 दो मिनिट मानम हो जाएगा हुजाला पुलिस्थाना जन्पद लखना उग असे चो नीज़ शद्पर्तिशत वही है गाड़ी ठीक से चला नहीं पाती ये पुलिस्थाना क्या चलाती होगी नमस्ते गश्मा सिंगी नमस्कार मैसल्फ ऐसे चो बुलबुल पांड़े कोंती नगर पुलिस्टेशन नाम तुस नहीं होगा किसका पुलिस्टेशन का या फिर आपका सर मजा कोड़ा रही है अभे मजा कर रही है किसका आपका कुछ मामलों में उसे मर्दों की जरूर पढ़ती है जैसे इस वक्ता आपको हमारा मदद का जरूरद है अरे करन दीजिये हमको मदद ते कि हमको आपका गाड़ को धुका मारने में कोई दिक्कत नहीं है हम मार देते हैं टेंश बलेगे किम्टेमें से अधियों में आपका बहुत भाध भुद लिए एक जड़ूरत नहीं हैं। हम यह कुद्र कर सकते हैं। संतु काडि में बैटते हैं। मैम मैं बैटते हैं नहीं आरामसे, दखका मारने दीजे้ं। करने दीजे ना मदद! जब फुलिस का मदद नहीं करेगा तो और कौन करेगा ते कि आपसे नहीं हो पाएगा चल लगाँ किसने काम से नहीं हो रखा बहुत अच्छा लगा आपके ये नेक विचार सुनके कि आपके अंदर मदद करने का जजबा है दरोगाजी अब पुलिस वाले हम हमारा तो काम य जरूरत है क्या हमको जरूरत नहीं है आपके मदद की और एक बात हम बहुत अच्छे से जानते लेकिन शायद आप नहीं जानते और वो यह है कि औरत ना बहुत कुछ कर सकती है क्यों सन तू जी माडम चलो कि जाँ अच्छे आ झार याली अ कि अ बहुत के पाली है अज़ जमाना बदल गया है अब औरते बहुत आगे निकल रही है हम आगे निकले है अचली आगे देखने लाइग मुथ है अच्छुपा मजा आगे मादम किया उख्याओ कापा कहती है चोड़ों है अटथ जोड़ों पीशर अचछ अचाट हो अच्छक अच्छ अचछ अच्छ एगां आत ने किया चला है हां और यद अब हमारी कस्रीडी मैं माईसा पताएं के काई भागे फरनेया आप क्या होगया अपको तो तुम वाग बॉई नहीं है, उर ऑना बàng, आपीड़ नहीं में उक्परसे वाग बने फिर रहे हो भूर्ड रहे हो दो में एक तो लुझा नहीं कि पढ पहर सकुछ नहींदर गौने, हम समझ नहीं पार रहे हैंप त्का बोल दोढ रहे हैं मैडम, मैडम, रहा राजीन वेड़ुम्, आभी. आभी, बैटमीजिए, आभी. तीट, तीट, धिए, तीट, वी दर्गौ अन्दर्रे. वा, आभी, पोषिए, पर्ट कर्णे. प्रुख जाये मेडम सेर जा हुआ एक मिनीट यह सब क्या है आई एक मिनुट एक मिनुट एक मिनुट मेडम सेर प्रुख जाए एट जाए एक मिनुट एए। जय है मादम सर, वेलकम बैक, जय है, शुक्रिया, बहुत बहुत तहे दिल से आप सब का शुक्रिया, इतने प्यारे और धमाकिदार वेलकम के लिए, तैंक यू, मादम सर, मादम सर, एक ना ऐसे परस्नल लेवल पर थोड़ा सा रिक्वेस्ट है कि तजूर्बा कहता है हमारा अगर हो जाये मादम सर, तो हम लोग ऐसे लग जाये कि आप आगी है, बहुत मिस्की है मादम सर, प्लीज मादम सर, प्लीज, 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 प्लीज और भोह हैं। भहत मीजी आपफो बहुत मिप्सको है। यह भुत नांहे हमारा घर है और अपराम ऑन हमार बहुत दूरनीं रहे थारूनें। कि अपले भाथ महोथ हमीजी ह मीजी खालसज झाधा है। तुमारा घटिया अधरक वला चाय है, जो अभी तक घटिया ही है, बिल्कुल सही, लेकिन मैडम हम और हमारी बिर्यानी सची बहुत मिश्किया, अपके बालों का तो कुछ नहीं कर सकते हैं लेकिन बिर्यानी ने मिश्किया बहुत, पैसे यह सब अपका प्लान था नहीं, अरे नहीं मैडम सर, यह तो करिश्मा मैडम का ही प्लान था, यह ही चाहती थी कि हम कुछ ऐसा करें कि आपका दिल खुश हो जाए और हम सब अपनी फीलिंग अपके लिए एक्स्प्रेस कर पाएं, मना कि यह थे ना तुमको, पिर पेट दुखता ना मैडम, मैडम सर, सच मे हम बहुत अकेले पड़ गए थे आपके बिना, अचानक से ऐसे छोड़ कर चले गए हम भौरा गए थे कि कैसे करेंगे, क्या करेंगे आपके बिना, आप प्रॉमिस कीजे कि आप ऐसे छोड़ कर नहीं जाएंगे आज के बाद, आपको लगता है कि हमारी लाइन ओव डूट आपने साबित कर दिया है कि हमारे ना होते वे भी आप ये थाना अकेले बहुत अच्छे से चला सकते हैं, इस थाने को हमारी जरूरत होना, आपकी जरूरत हमेशा रहेगी, मैडम सर आपने इतना बोल दिया हमार ले काफी है, हम हमेशा आपका भरोसा और उमीद पर खरा उ कुछ जादाता नहीं हो रहा है, हज़ै सही होरा है, सही हो रहा है, मैडम स Dieses नहीत की ह कारpped को आप पीछ genialister, की नहीं वैट था नहीं ऩहीं पर नहीं बैटेंगे यह कुर्सी वहां मेडम की हम नहीं गेए वैज cancer, यहां ऱ्ना हो लाग प एफनाने के पैछे क्न था थान भरो रवु रामचंद्र के खड़ाव रखकर अपना राज्य समाला था बस उसी तरह एक्टम सेम तो सेम कमाल एक अरुष्मा सेंग दिल जीत लिया आपने माडम सर चलिए आपका कुर्सी आपका बेस्टबरी से इंतिजार कर लिया चलिए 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 माडम तुम? राधे तुम यहां जेल में क्या कर रहे हो? माडम सर आप इने जानती है? हाँ, यह राधे आपकेशन है हम जिस हॉस्पिटल में कॉरंटीन थे यह वहां पर वाट बॉय था ने-ने माडम सर यह कोई वाट बॉय वाट बॉय नहीं है यह दोके बाद इनसान है वाट बॉय बन के हस्पाताल में घूम रहा था इसलिए हमने इनको लॉक अप में डाला है अभी एक दो लगाएंगे ना खेच के तो सब ओगल देखा नहीं करिश्मा सेंग अच्छे बुरे इंसान का फर्क हम समझते है यह बुरा इंसान नहीं है हमने इसे हॉस्पिटल में बहुत शिदद से महनत से और पूरे लगन से लोगों की सेवा करते अवे देखाए ऐसा इंसान गलत नहीं हो सकता और आप आपने बिना सोचे समझे बिना इससे इसे अपनी बात कहने का मौका दिये सिधे जेल में बंद कर दिया गलत किया अपने करिश मसिंग चीते निकालो इससे मैं कवा कवा कवुतर चीता शांत्रा हो देखो इसे बोलते वक्त अटकनी की प्रॉब्लम है और जब यह स्ट्रेस में होता है तो यह प्रॉब्लम और बढ़ जाती इसलिए शांत्रो और आमें बात करने दो देखो रदी कोई कुछ भी कहे हमें तुम पर पूरा यकीन है इसलिए घबराओ मत हम तुम्हारी मदद करेंगे अच्छे से पहले शांत हो जा फिर बताओ की सच किया है मैं अगर मैं चलती चलती बोलूँगा तो काम अटकूँगा और अगर मैं अटक गया तो आप लोग हाट अटक जाओ हैं प्लीज देखे मैडम मैं क्लार्क हूँ बेबी फूट प्रोड़क कमणी में काम करता था सब लोग मेरे काम से बहुत कुछ थे प्रोब्लम वाँ शुरू हुई मैडम जहां मेरी बीवी पीने लगी प्रेगनेंट हुई प्रेगनेंट हुई देखे मैडम कि यहां पर मैं और मेरी बीवी आके ले रहते हैं तो ऐसे वक्त मैं मैं चाहता था कि मैं अपनी बीवी के साथ रहूँ हां तो मैंने कंपनी में बाई रिटर्न एप्लिकेशन देदी लेकिन वह हुआ हुआ एक्सेपनी हुई मेरा बोस कहने लगा कि यह तो और का काम है तुम वहां अपनी बीवी के साथ रह क्या करूँगे? देखे, मैं चाहता था तो मैं पेटर्निटी लीव ले सकता था और जिसकी वचे मुझे कोई कमनी से निकाल ली सकता हस्थचेप के लिए भाई हम थोड़ा आपनी खाहेंगा है लेकिन पैतर्लीटी और मैटर्निटी लीव का होता है नहीं से उर्थे उर्थे तो हम बहुत सुन है मैटर्निटी लीव व हमस्तरी लीव Всё मतलब का होता है अगर हमको हा रहा, मीटू देखिए इसको भी नहीं पता है किया हम समझाते हैं जब एक और प्रेगनन्ट होती है तो डिलिवरी के दो महिने पहले से वो 26 हफतों की छुट्टी ले सकती है पेड लीव ताकि वो डिलिवरी के बाद वो अपना और अपने बच्चे का ठीक तरीके से खयाल रख सके इसे मटर्निटी लीव कहते हैं ठीक उसी तरह बच्चे के पैदा होने के बाद उस औरत के पती को भी छुट्टी मिलती है ताकि वो अपने बीवी और बच्चे का ध्यान रख सके और इस छुट्टी को कहते हैं प्रटर्णिटी लीव हाँ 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 समझे लीव सर मेडम सर हमको गलत मत समझेगा लेकिन एक सवाल इसे मन में आ रहा था कि अगर बीवी प्रेगनेंट है तो पती को छुट्टी लेने का ज़रूरत है नहीं प्रेगनेंट तो बीवी है ना पती तो काम करी सकता है करेक्ट हाँ कि यही एक समय है जब एक पत्नी को अपने पती के साथ की सबसे जादा जरूरत होती है खयाल तो कोई भी रख सकता है लेकिन एक एक तरह का इमोशनल सपोर्ट सुरक्षा जो एक पती अपनी पत्नी को दे सकता है उसकी कोई तुलना नहीं है प्राइविट कंपनीज में खास तोर पर राधे जिस कंपनी के लिए काम करता है उसमें राधे को पंधरा दिन तक की पांदरा दिन तक की पटरणटी लीव ओफिशली पेड लीव मिल सकती है तो मैडम सहीं की नोकरी कैसे जा सकती है वाह इंत्रलिजन्ट क्वेश्च्च्ट्ट क्या बात है संतु जी हम सेम सवाल पूछने वाले थी मीटू मैंने उनकी बात नहीं मानी तो मुझे डाटना फटकारने लगे और मेरे बहुस मेरे अगेंस्ट होगे पोरा दीन कम वजह से जखनी सिव नग घख अर वार दीन के लिए मुझे जब की लगई और, उसी एग दीन के लिए मुझे खेला Meadam, तो उसका मुद्दा बना कर मुझे नाकर नुक्री से निकाल एड बिना काम के, बिना पैसे के मैं करता भी क्या, एक होने वाले बच्चे की जिमेदारी थी ना मुझे ना मुझे ने, मतलब मैंने नुकरी दूने की बहुत कोशिश की, लेकिन मिली नहीं ना, मेरे इसे इसकी वज़े से हैं, हाँ, मेरा जो दोस्त है, वो हॉस्पिटल में काम करेंगा, उसे वो पेशन और उसके जो रिलेटिव हैं, उसको टिप्स देंगे, काम करने वाले जितने भी कर्मचारी हैं, उन सबकों एक मास्क और वो गलव्स देते हैं, और वही मास्क और गलव्स में पहनता था, ताकि वो मेरी आइडिंटिटी चुपी रहे, लेकिन क्या करें मेडव, आइडिंटी चुपी नहीं और पकड़ा गया, मैं जानता हूँ कि मैंने जूट बोला है, लेकिन मेरे पिता और हरे पिता आपने होने वाले बच्चे के लिए कुछ भी कर सकता है, तो आपने पहले पुलिस कंप्लेंट क्यों नहीं की? नहीं, की थी मैंन कंप्लेंट की, वो गोमती नहीं के पोलीस सेशन में पिता लेकिन वहां का जो एसे चुपी उसने मेरे पिता मेरे लिखने से मना कर दिया, कहता था कि इसमें तुमारी गलती है, क्या नाम क्या है उस एसे चुका? बुल-बुल-पंडे, बुल-बुल-पंडे, पता ही था हम को कितना बड़ा मददार आ है उसके चहरे पे लिखा था तुम चिंदा मद करो रहा dicho, हम तुम्हारी मदद करेंगी तुम्हेट नौकरे भी वापस मेलेगी और सालरी भी मिल जाएगी और वो भी पूरे मान सम्मान के साथ है तुम्हारे बॉस का नाम क्या है? मानव लेकिए इन भाइसाब ने तो हदी पार कर दी इन्होंने क्या किया हमारे एक पुराने क्लाइंट की फाइल के पेपर को हवाईज बना के पूरी ओफिस्स नोड़ा है अब ही होता है आप ही अप ही रखा ही आप खी रखाते नहीं हम जानते हैं कि आप जूट बोल रहें मिस्टर मानव अपने धोके से राधी को नौकरी से निकाल दिया और यहां तक कि उसे उसकी सालरी भी नहीं दे रहें जो कि उसका हक है और ये बात हम साबित कर सकते हैं अगर हमने आपके केस की ओफिशिल फाइल बनाई तो आप बहुत जादा मुश्किल में बढ़ सकते हैं आपकी नौकरी तो हज से जाएगी ही साथ साथ आपकी कंपनी की इमिज पर हर फाएगा बो अलग समझदार आपी लगते हैं सोच लीजे हाँ बात कर लीजे आप अपने सीने से बात कर लीजे पर जैसा हो कहेंगे अज़े लिए एक मिन टेखिए कॉन सीनेर अज़े हैं पुलूल पंडे एसे चो गोंती नेगर थाना है जानते दो हूंगी हैं किसने का आपको कि वो हमारे सीनेर हैं हाँ नहीं है हरी तो और अपको यह पेज़े हैं हम खुद आए हैं हमको कौन बेजेगा करशमा सिंग हम बात कर रहे हैं हमें बुल्बुल पंडे ने बोलादा कि हमें कोई दिक्कतनी आएगी फिर आपके मुठा कैसे आगी आप की रखाई और जाही हैं करशमा सिंग रिलाक्स देखिए मिस्टर मानव हम नहीं जानते कि किसने आपस क्या का है लेकिन हमारे पास आपके और आपके कंपनी के खिलाफ ओफिशिल कंप्लेंट हैं अगर आपने रादे को उसकी नौकरी वापस नहीं दी अगर आपने उसकी सालरी नहीं दी तो मजबूरन हमें आपके खिलाफ एक्शन लेना होगा इस बाट क्लियर अपके लगता है आपकी जंगीज मदद जाओंगा आपकाम कीज़ है आपके खिल निखाय कर लेज़ से अपनी नौकरी हमेशा के लिए गवाना चाहते हैं या रादे को उसकी नौकरी वापस देना चाहते हैं 24 गंडे तुमारे पास Mr. Maanav, डिसाइड कर लेजे कि अब अपनी नौकरी हमेशा के लिए गवाना चाहते हैं या राधे को उसकी नौकरी वापस देना चाहते हैं